Hello students, welcome to my channel So today in this particular video, I am going to explain the poem The Ant and the Cricket, okay So ये particular poem तुमारा CBSC Class 8 के सलिबस में है तो ये poem क्या चीज के उपर based है और क्या poet यहां पर बताना चाता है Let us see So first of all, ये poem का कोई poet का नाम नहीं दिया हुआ है As it is a fable, okay Aesop's fable से ये वाला लिया गया है So fable actually में क्या है? Fable मतलब क्या पहले ये जान लो before reading the poem A fable is a story often with animals as characters that conveys a moral So fables में क्या होता है? Animals, ठीक है? Animals के through कोई एक moral lesson दिया जाता है ठीक है? कोई भी जो fable होता है वहाँ पर animals लोग बात कर रहे हैं Aisा हम लोग देख सकते है Animals हो, birds हो, insects हो Ais a type of characters This poem about an ant and a cricket Contains an idea of far-reaching significance Which is as true of a four-legged cricket As of a two-legged one तो देखो, ध्यान से सुनो यहाँ पर cricket जो बोला हुआ है Cricket कोई match नहीं है Cricket एक तुमारा कीडा है ठीक है? टाइप अफ इंसेक्ट है तो यहाँ पर एक ant और cricket यह दोनों हम लोग को क्या moral सिखाएंगे यह आज हम लोग यह poem में देखने वाले है ठीक है? Surely you have seen a cricket that has two legs ठीक है? तो यहाँ पर cricket के बारे में बताया जा रहा है जिसका दो pair है बोलके poet का मानना है और he has given an exclamation also for that thing इसका मतलब क्या है पहले देखा अच्छे से Four-legged वाला cricket मतलब कीडा Two-legged वाला cricket मतलब human beings ठीक है? तो वो कैसे relate हुआ में बताऊंगा हो सकते है तुम लों को अभी initial part of the video में यह समझना है So watch the video till the end So that you can understand that mystery between Four-legged cricket as of two-legged one What is the meaning of that thing? ठीक है? तो चलो let's not waste the time Let's begin with the explanation A silly young cricket accustomed to sing Through the warm sunny months of gay summer and spring ठीक है? तो यहाँ पर एक young cricket कीडा जो है उसके बारे में बताया जा रहा है जो हमेशा गाना गाना बहुत पसंद करता था ठीक है? Through the warm sunny months of gay summer and spring तो चाहे summer हो चाहे spring हो हमेशा यह enjoy करने में मगन रहता था और कोई भी season क्यों ना हो इसका DJ चलते रहता है मतलब इसका गाना चलते रहता है ठीक है? Began to complain when he found that at home his cupboard was empty and winter was calm तो देखो यह कोई काम नहीं करता है यह कीडा हमेशा गाना बजाना घूमना फिरना यहीं करते रहता है तो जब भी winter season आया तभी जाके यह cricket कीरा को realize हुआ कि मेरे घर में खाना नहीं है ठीक है? Not a crumb to be found on the snow covered ground ठीक है? तो उसने देखा कि पूरा रस्ता हर जगा snowfall हो गया है रस्ते के उपर भी कोई खाना फेका हुआ नहीं है नहीं इसके घर में कुछ स्टोर किया हुआ है Not a flower could he see नहीं उसको कहीं अगल अगल कोई flowers दिख रहा है Not a leaf on a tree नहीं ट्री पे कोई leaf है Oh what will become says the cricket of me तो cricket बोला कि अरे अब मेरा क्या होगा? खाना नहीं है, कुछ नहीं है मैं तो जिन्देगी बर गाना बजा के टाइम स्पेंट कर दिया अब जब विंटर टाइम आया है जब बाहर में खाना मिलना मुश्किला तो मेरे घर में खाना नहीं है तो मैं करूं क्या? At last by starvation and for mine made bold तो उसने सोचा कि नहीं भूका मरने से अच्छा मुझे कुछ सोचना होगा All dripping with wet and all trembling with cold Away he set off to a miserly ant तो ये जो cricket कीडा है ये cricket कीडा सोचा कि नहीं मुझे कुछ तो करना होगा बोलके वो ठंडा में ही बाहर निकल जाता है और ठंडा में बाहर निकल के किसके पास जाता है? अब ये जो ant है ant बहुत कंजूस है miserly मतलब कंजूस ठीक है? तो वो ant को जाके बोलता है अरे ant क्या मुझे थोड़ा सा खाना दोगे? रहने के लिए थोड़ा सा जगा दोगे? मैं आज खाना तुमसे उधारी में लोंगा लेकिन तुमको जितना जल्दी हो सके कल तक में लोटा दूँगा if not he must die of starvation and sorrow तो वो जाके बोलता है कि अरे ant अगर मुझे खाना नहीं देते हो तो बिना खाके ही मेरा मौथ हो जाएगा says the ant to the cricket I am your servant and friend but we ants never borrow we ants never lend ठीक है? तो ant slum बोलता है कि देखो मैं तुमारा servant हूँ तुमारा friend भी हो लेकिन हम ants ना किसी को कभी कुछ देते हैं ना उन लोग से कुछ लेते हैं but tell me dear cricket did you lay nothing by when the weather was warm coat the cricket not I तो ant ने पूछा कि अरे cricket जब माहूल अच्छा था जब वेदर अच्छा था तब तुम क्या कर रहे थे? कुछ खाना होना जुगाड करके घर में नहीं रखे थे क्या? cricket बोलता है नहीं भईया खाना तो बहुत जुगाड करना भूल गए my heart was so light that I sang day and night ठीक है? तो cricket बोलता है मेरा दिल इतना खुश था दिन रात पाटी कर रहे थे that I sang day and night for all nature looked gay you sang sir you say तो वो बोलता है कि जब nature अच्छा था मैंने गाना बजा के दिन रात spent किया है ठीक है? अब क्या करूँ? बोलिये तो ant's long उसको जवाब देता है एक काम कर go then says the ant and dance the winter away winter को भी तू ऐसा करके spend कर ले ठीक है? गाना बजा के spend कर ले खाएगा क्यों? thus ending he hastily lifted the wicket and out of the door turned the poor little cricket ठीक है? तो ant's long के घर में जो wicket था है? वो wicket लेके ये cricket के पीछे दोडा ठीक है? और cricket वहाँ से भागा folks call this a fable I will warrant it true ठीक है? तो यहां बोला जा रहा है कि सब को ही बोलते है कि ये एक fable है ये एक कहानी है ठीक है? लेकिन ये सज भी हो सकता है some crickets have four legs some have two ठीक है? तो बोल रहा है ये cricket तो चार leg वाला है लेकिन reality में दो leg वाला भी cricket रह सकता है ठीक है? तो यहां पर क्या बताया जा रहा है reality में थोड़ा सा समझ लो यहां पर एक moral है moral ये है कि human beings को जब opportunity है human beings के पास जब opportunity है तो वो time में human beings को अपने life में जो जो necessities है जो जो important चीज़े हैं वो सब को gather करके रख देना चीए नहीं तो hard times में problem हो सकता है तो बहुत सारे आदमी ऐसे हैं जिन लोग के पास जब पैसा रहता है जब time रहता है उन लोग क्या करते हैं वो पैसा उड़ा देते हैं इधर उदर खर्चा कर देते हैं ठीक है? और real time में उन लोग के life में जब trouble आता है उन लोग और उसको जहल नहीं पाते हैं ठीक है? इसलिए यहां पर जो दो leg cricket के बारे में बताया गया है यह दो leg cricket और कोई नहीं human beings है ठीक है? तो कहानी में कीडा को देके actually में real life में जो human beings के साथ भी क्या हो सकता है उसका बारे में हम लोग को यह poem में पता चलता है So I hope you have followed the poem That's all for today in this particular video